इस वीडियो में मैं डिस्क्स करूँगा आपसे solution हमारे question lowest common ancestor का सवाल मैं आपको समझा चुका हूं कि आपको एक tree मिला है आपको कोई 70 के लिए वो node to root path है 70, 30, 10 और 110 के लिए वो है 110, 80, 30, 10 तो दिखाता हूं एक बार highlighter से इसका path है ये और इसका path है ये ए 7 बना देता हूं तो अगर हम उपर से नीचे की तरफ सोचें तो जहां से जहां आखरी बार वो बात element common रहता है नीचे से उपर की तरफ सोचें तो सोचना बाना मुश्किल पड़ेगा क्यों? क्योंकि इसमें नीचे एक ही element है उसमें नीचे दो elements है लूप लगाना मुश्किल होगा उपर से नीचे की तरह सोचें तो ये पहला element है जो common है ये दूसर element है जो common है दोनों पाथ में तीसर element दोनों का अलग-अलग है तो जहां आपको पहला un-equal element detect हो, उससे पिछला element आपका lowest common ancestor होगा, जैसे कि उल्टा लोग चलाइएगा, node to root path है, 70, 30, 10, 110, 80, 30, 10, दो नोग 10 पे रखा, बराबर है आगे चलिए, 30, बराबर है आगे चलिए, यह तो un-equal हो गया, तो इससे पिछले वाला आपका lowest common ancestor था, ठीक है, लाइएएश कोड को लिख कर देखते हैं, बहुत असान होगा, क्योंकि हम पहले क्या लिख चुके हैं, यह लिख चुके है, node to root path, उसका इस्तमाल करेंगे हम, आरे लिस्ट ओफ इंटीजर, मैं अपनी स्क्रीन बड़ी कर लेता हूँ, आरे लिस्ट ओफ इंटीजर, पाथ 1, तो node to root path को मैंने invoke किया, और उसको node pass किया और d1 pass किया, फिर path 2 निकालेंगे, node to root path, node और d2 के साथ, ठीक है, अब दो लूप चलाएंगे, i को रखेंगे p1.size-1 पर, और j को रखेंगे p2.size-1 पर, पीछे रखा, अब लूप चलाएंगे आगे की दरफ, जब तक i 0 से बढ़ा है, और j 0 से बढ़ा है, और p1.get i बराबर है, किसके? p2.get आएंगे है, जब तक get j के, जब तक values बराबर आती रहेंगी, i को मैनस मैनस करते रहें, j को मैनस मैनस करते रहें, तो इस लूप से बाहर जब आप आएंगे, तब क्या स्थिती हो चुकी होगी? पहला un-equal बंदा आपको मिल चुका होगा, पहला un-equal बंदा मिल चुका होगा, तो आखरी equal बंदा के लिए, आप i plus plus और j plus plus कर सकते हैं, दुबारा से equal वाले पहुंच गए, ठीके ना, यह देखे, यह loop cup terminate हुआ था, equal है बढ़िए, equal है बढ़िए, un-equal होगया, बाहर आ गए, वापस i plus plus किया, ताकि equal वाला आखरी equal मिल सके, उम्मिद करते हैं यह चलेगा, submit किया, accept हो गया है, server पर कुछ error आया, server की error गलतियां नहीं होती है, वो software का mistake होती है, code की गलती नहीं होती है, most likely हमारे server पर pressure है बहुत ज्यादा, most likely हमारा server pressure में है, तो आप इस सवाल को submit मान लीजिए, क्योंकि दो accept हुए थे और एक में server error आया था, हाँ जी, यह server error आ रहा है, तो इसको ignore कीजिए, दो accepted है, आप इस accept मानिए, हम अभी server को ठीक करा लेंगे, so this was lowest common ancestor, मैं तेंग ले सवाल में, thank you very much.